Season three episode four start होता है। हमें दिखता है कि डॉन इलाडियो के यहाँ हेक्टर सालामांका आया हुआ है। हेक्टर सालामांका जो भी बिजनेस रन करता है उसका एक कट डॉन इलाडियो को जाता है, क्योंकि उसका बॉस वो होता है। उसने उसके लिए एक अच्छा सा गिफ्ट भी लाया हुआ होता है। उसके सारे पैसे वो फिर टेबल पर रखता है। नेक्स्ट हमें दिखता है कि वहाँ से बोल्सा आता है। ये कार्टेल का एक और मेंबर होता है। डॉन सालामांका का ये पहले पार्टनर हुआ करता था। डॉन सालामांका का फ्रेंड ये पहले हुआ करता था। breaking bad में हमने देखा था कि गस के जब पार्टनर को मारा गया था वहाँ बोल्सा और डॉन इलाडियो भी थे। फिर बोल्सा वहाँ से आता है और उसके हाथ में सिर्फ गिफ्ट हमें दिखता है। उसने पैसे नहीं लाए होंगे ऐसा हमें लगता है, पर वो फिर तीन बैग लाता है पैसों की। सालामांका के कंपैरिजन में उसने बहुत ज़्यादा पैसे लाए हुए होते। बोल्सा से जब इलाडियो पूछते हैं कि तुमने इतना सारा पैसा कैसे लाया, तो फिर बोल्सा बोलता है कि गस का जो नेटवर्क है वो बहुत ही स्ट्रांग है और ये मुझे बहुत ही हेल्प कर रहा है। डॉन सालामांका को भी प्रेशर आता है कि अब वो ज़्यादा पैसे लाए। Mike ने अब डॉन सालामांका के जो ट्रक्स होते हैं उन्हें पकड़वा दिया है, तो अब डॉन सालामांका के यहाँ पुलिस आई हुई होती है। Mike का जो टारगेट होता है वो कंप्लीट हो जाता है। Mike को उसके डॉटर इन लॉ को कॉल आता है। वो उसे बोलती है कि क्यों ना तुम डिनर के लिए यहाँ आ जाओ। Mike पहले ना बोल रहा होता है, पर ग्रैंड डॉटर भी उससे बात करती है। फिर वो मान जाता है और वहाँ चला जाता है। Mike वहाँ जाता है पर वो फिर भी ज़रा डिस्टर्ब ही होता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि डॉन सालामांका गस के जो रेस्टोरेंट होते हैं वहाँ आते हैं, लोगों के साथ वो वहाँ आए हुए होते हैं। फिर सालामांका वहाँ का जो टेम्पररी मैनेजर होता है उससे बोलता है कि मुझे तुम्हारे बॉस से मिलना है। वहाँ का मैनेजर उसे बोलता है कि वो अब यहाँ नहीं है, पर मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ। सालामांका को गस से मिलना होता है। सालामांका के आदमी वही रेस्टोरेंट में खड़े हो जाते हैं। सब जो कस्टमर्स होते हैं उन्हें अनकंफर्टेबल फील होने लग जाता है। फिर वो एक एक करके वहाँ से निकल जाते हैं। सालामांका ने गस के जो सब एम्प्लॉयज़ होते हैं उन सबको एक जगह बैठाया हुआ होता है। वहाँ का मैनेजर फिर गस को कॉल करता है। गस को पब्लिक रिलेशनशिप करना अच्छा लगता है, तो गस एक फायर डिपार्टमेंट में होता है, उनके साथ वो रिलेशनशिप मेंटेन कर रहा होता है। तभी उसे एक कॉल आता है। गस फिर पोलोस हरमानोस जब पहुंचता है तब सारे एम्प्लॉयज़ को बोलता है कि आज की शिफ्ट तुम्हारी यही ख़त्म हो जाती है, तुम अब घर जाओ और मैं तुम्हें पूरे दिन के लिए पे करने वाला हूँ। वहाँ का मैनेजर उससे पूछता है कि क्या तुम ठीक हो? गस बोलता है कि कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, तुम अब यहाँ से चले जाओ। सालामांका गस के ऑफिस में जाकर बैठा हुआ होता है। सालामांका फिर उसे बोलते हैं कि अब मेरे भी ट्रक्स तुम्हें सप्लाई करने होंगे। बॉर्डर के पार अब सालामांका के ट्रक जा नहीं सकते, तो गस का चेन ऑफ नेटवर्क उसे चाहिए होता है। गस बोलता है कि मेरा ऑलरेडी मैक्सिमम कैपेसिटी में ये सब चल रहा है, मैं और जगह नहीं कर सकता। सालामांका बोलता है कि तुम्हें कोई चॉइस भी नहीं है। गस बोलता है कि क्या तुमने डॉन इलाडियो से परमिशन ली? सालामांका बोलते हैं कि फक इलाडियो।
यानी कि अब वो इलाडियो का नहीं सुनने वाले होते। गस को यही चाहिए होता है कि सालामांका उस पर डिपेंडेंट बन जाए और अब ये इसका गोल कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि गस का जो आदमी होता है वेक्टर, वो Mike को पैसे देने के लिए आया हुआ होता है। Mike उसको पैसे वापस कर देता है। वो वेक्टर को बोलता है कि गस को जाकर बोल दो कि हमारी जो डील है वो ख़त्म हो चुकी है, वो पैसे नहीं लेने वाला होता। नेक्स्ट दिन जब गस के सब एम्प्लॉय फिर से वापस आते हैं तो गस उन सबको बुलाता है और बैठाता है। उन्हें बोलता है कि ये जो आदमी कल आए थे, ये कुछ बीस साल पहले भी मेरे रेस्टोरेंट में आए थे, इन्होंने मुझसे पैसों की डिमांड की थी। उस वक्त मैं वीक था, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे और मैं इनसे फाइट नहीं कर सकता था, तो मैंने इनको पैसे दे दिए थे। कल वो फिर से आए और मुझे धमकाने की कोशिश उन्होंने की, पर इस बार मैं मानने वाला नहीं था। मैंने उनका डट कर सामना किया और मैंने उन्हें चले जाने के लिए बोला। अब वो फिर से कभी भी यहाँ नहीं आएंगे। वो अपने एम्प्लॉयज़ को बोनस देने वाला होता है, ये भी वो उनको बताता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि किम जो होती है वो डोर रिपेयर करने वाले सब लोगों को कॉल कर रही होती है। अब Chuck का डोर टूट गया है, किसी ना किसी की तो अपॉइंटमेंट लगेगी ही। फिर किम पता कर रही होती है कि किसके पास Chuck ने अपॉइंटमेंट ली हुई होती है। वो बहुत सारा जगह कॉल करती है और उसे पता चल जाता है। वो सॉल को आकर बोलती है और सॉल बहुत ही खुश हो जाता है। उनका प्लान होता है किसी आदमी को वहाँ भेजने वाले होते हैं। सॉल बोलता है कि मुझे पता है कि किसको भेजना है। वो फिर Mike को कॉल कर कर Mike को ही Chuck के घर भेजता है। Mike जब अपने इक्विपमेंट्स लगाता है तो वो इलेक्ट्रिसिटी पर चल रहे होते हैं। Chuck बोलता है कि मैंने पहले ही बताया था कि इलेक्ट्रिसिटी से मुझे काम नहीं करना है। Mike उसे बोलता है कि मैंने चार्ज कर लिया है। फिर भी Chuck विदाउट इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट से ही उसे करने को बोल रहा होता है। Mike बोलता है कि ये एक मॉर्निंग का जॉब है, अगर मैं मेरे इक्विपमेंट से ये काम करूँ, पर अगर तुम बोलोगे तो ये दो तीन दिन ले सकता है। तो Chuck भी मान जाता है और उस रूम से वो बाहर चला जाता है। जब वो रूम से बाहर चला जाता है तब Mike अपना कैमरा निकालता है और पूरे घर के जो इमेजेस होते हैं वो निकालता है। ये जो इमेजेस होते हैं ये सॉल Chuck की एक्स वाइफ को भेजने वाला होता है। यही उसका प्लान होता है। सॉल जब ये इमेजेस देखता है तो ये बहुत ही इम्प्रेस्ड हो जाता है। रात में जब Mike अपना काम कर रहा होता है तो गस उसे पर्सनली मिलने को आता है। गस फिर उसे ऑफर देता है कि फ्यूचर में तुम मेरे साथ काम कर सकते हो। Mike बोलता है ये क्या काम है इस पर डिपेंड करेगा। फिर गस जाते जाते बोल जाता है कि मैं तुम्हें Salamanca को मारने दे सकता था, पर यह बहुत ही छोटी सज़ा होती, मुझे उसे सफ़र होते हुए देखना है। नेक्स्ट सीन जो होता है वो सॉल की हियरिंग का होता है। वहाँ के वहाँ डी ए ए के ऑफिस से रिप्रेजेंटेटिव आई हुई होती है। जो डील सॉल को ऑफर की हुई होती है सॉल उस पर साइन करता है और इसकी ये हियरिंग होती है। वो सॉल को बोलती है कि तुमने अब सब कुछ मान लिया है, पर तुमने अपना जो स्टेटमेंट दिया था उसमें वो मुझे बहुत ही अपोलोजेटिक नहीं लगा। और फिर वो फिर से सॉल को Chuck से माफ़ी मांगने के लिए बोलती है। सॉल बोलता है कि मैं बहुत ही एंग्री था, पर मुझे ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहिए था। एक सिंसियर अपोलॉजी वो Chuck से मांगता है। इसके बाद सॉल Chuck के लिए चेक भी लिखता है। इसमें सॉल ने Chuck का जो डोर ख़राब किया होता है उसके भी पेमेंट होता है। ये सक्सेसफुल हो जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होता है, लॉयर्स की जो एसोसिएशन होती है उसकी हियरिंग होने वाली होती है। ये कुछ दिनों बाद होने वाली होती है, पर इसमें सॉल का लाइसेंस जा सकता है।
किम फिर चक से बात करती है, वो बोलती है कि मुझे पता है कि तुम्हारे पास वो टेप अभी भी है। चक भी मान लेता है। चक बोलता है कि मैंने ओरिजिनल टेप की डुप्लीकेट भी बनाई थी। किम उसे बोलती है कि वो ज़्यादा तुम्हारे काम नहीं आएगी। बोलता है कि ये जो एसोसिएशन है ये ये टेप सुनेगी क्योंकि ये ज़रा लीनिएंट होती है, ये ज़रा रूल्स को इतना सीरियसली नहीं लेती। किम को सिर्फ पता करना होता है कि उसके पास टेप है या नहीं, और उसका ये सक्सेसफुल हो जाता है और यही ये सीन ख़त्म हो जाता है और सॉल के साथ वो जाते हुए हमें दिखती है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।